समीर वानखेड़े पर लगे रिश्वत लेने के आरोप में मुंबई पुलिस जांच कर रही है। मुंबई पुलिस ने अपनी एक एसआईटी team गठित की है। प्रभाकर सेल के बयानों के बाद इस team को गठित किया गया कि क्या वाकई में ये जो मामला है ये रिश्वतखोरी का मामला है, क्या कोई 18 करोड़ की डील थी, 50 लाख पहुंचाए गए, क्यों पहुंचाए गए, इन सब बारे में अब ये एसआईटी ही इन्वेस्टिगेट करेगी। इसी बीच कहा गया कि जल्द ही शाहरुख की Manager Pooja Dadlani को भी समन भेजा जा सकता है और अब ये काम हो चुका है। मुंबई की एसआईटी team ने Pooja Dadlani को समन भेजा, उन्हें मुंबई एसआईटी के सामने हाजिर होने के लिए कहा गया। हालांकि Pooja Dadlani ने एसआईटी से टाइम मांगा है। उन्होंने कहा है कि उनकी तबीयत खराब है और इसीलिए वो इस वक्त पूछताछ में नहीं शामिल हो सकती है, थोड़ा समय उन्हें दिया जाए। आपको बता दें कि ऐसा ही एक कारण aryan khan ने कल ncb को बताया था। जब ncb ने उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया तब aryan khan वहां पर नहीं पहुंचे और कहा कि उनकी तबीयत खराब है। Pooja Dadlani का नाम प्रभाकर सैल ने ही लिया था। उसका कहना है कि 3 अक्टूबर की अर्ली मॉर्निंग साढ़े चार से साढ़े पांच के बीच Pooja Dadlani अपने पति और चिकी पांडे के साथ में मुंबई के लोअर परेल फिनिक्स मॉल वाली रोड पर आई थी और वहां पर उन्होंने एक घंटे तक डील को लेकर बातचीत की थी और तब 50 लाख रुपए Pooja Dadlani के थ्रू ही टोकन मनी जो है पहुंचवाई गई थी।